हेलो फेंट्स यह NCRT Biology Fast Division का 8 पार्ट है इससे पहले हम इसके 7 पार्ट अप्लोड कर चुके हैं इन वीडियो में हम Biology के ऐसे पॉइंट देखते हैं जहां से Questions पूछे जाता है तो पहला पॉइंट है Statification जो की NCRT के Page No.242 पे दिया हुआ है Vertical Distribution of Different Species Occupying Different Level is called Statification यनि की तरह तरह की Species जो की तरह तरह के Levels पर पाए जाती है यदि हम उनका Vertical Distribution करें तो इस Process को Statification कहाता है Example की तोर पर Forest को 3 Levels में बाटा गया है सबसे पहले Trees Occupy Top Vertical Stata यनि की Trees को सबसे ऊपर रखा जाता है इसके बाद Serbs इन्हें Second Level पर रखा जाता है जबकि Herbs and Glasses को Bottom Layers में रखा जाता है तो ये Example भी आपको याद रखना है क्योंकि इनमें से Question पूछे जाता है इसके बाद है Earthmatic Growth ये आपके NCRT के Page No.243 पे दिया हुआ है Following Mitotic Division ये Mitotic Cell Division को Follow करता है इसमें क्या होता है इसमें केवल एक Doter Cell डिवाइड होती है बागी सभी Cells या तो डिफ्रेंसियेट होती है या फिर वो मैच्योर होती है Example है इसका Root Elongation तो आप समझ सकते हैं माल लीजी ये एक Root है तो Root में जो इसकी Main Axis होती है जो इसकी Main Axis होती है वो लगातार Growth करती जाती है जबकि इसकी Side वाले जो Roots होती है वो या तो डिफ्रेंसियेट करती है या फिर मैच्योर होती है तो ये डिवाग्राम आपके NCIAT में दिया है इसे आपको याद रखना है इसके बाद NCIAT के Page No. 265 पे दिया है Co-Extincions When a species become extinct The plant and animal species associated with it In an obligatory way also become extinct यानि कि जब कोई species लुप्थ हो जाती है तो इसके साथ सम्मंदित plant या फिर animal की species भी लुप्थ हो जाती है तो इस Process को कहते हैं Co-Extinction यानि कि साथ में लुप्थ होना तो इसके एक्जाम्पल्स हैं जो कि NCIAT में दिये हैं No. 1 Host Fish Extinct Parasite Extinct यानि कि जब एक Host Fish Extinct या फिर लुप्थ होती है तो साथ में उसका Parasite भी लुप्थ हो जाता है No. 2 Plant Extinct यानि कि जब कोई Plant Extinct होता है तो साथ में उसका Pollinator भी Extinct या फिर लुप्थ हो जाता है तो आपको ये दोने एक्जाम्पल्स याद रखने है इसके बाद एक Important Point है Scurber can remove gases like SO2 Scurber SO2 जैसी gases को remove कर देता है ये Point बहुत Important है क्योंकि AIMS में और AIPMT में पूछा गया है अब देखते हैं cartilaginous joint तो देखिए ऐसे joint जिनमें की limited movement पाजाता है इन्हे cartilaginous joint कहता है इसका example है जो की NCRT में दिया है vertebral column और आपको याद दखना है cape CA4 है cartilaginous joint and VE4 vertebral column तो आपको इससे याद रहेगा Then fibrous joint immovable joint याद की ऐसे joint जिनमें कोई movement नहीं पाजाता है उन्हें fibrous joint कहता है इसका example है skull इसके बाद chlorosis या फिर yellowing of leaves याद की ऐसे कौन से elements है जिनकी कमी से chlorosis या फिर leaf में yellowing हो जाती है तो इसके letter है sorry फिर कल मैंने मनजन नहीं किया तो सोरी से है sulfur फिर से fe iron कल से potassium मैने से mn मन से mg जन से zn नहीं से n एंड किया से आगेन आप कि ये लिख सकते है तो यहाँ पे है sulfur iron potassium mn mg zn और nitrogen तो ये सभी chlorosis के लिए जिम्मेदार है यानिकी कमी से chlorosis हो जाता है या yellowing of leaves हो जाती है इसके बाद है bio diversity hot sports जो की in-situ conservation के अंदर गत आते है तो इनकी total संकिया है 34 और जबकि इन में से 3 इंडिया में है जो की है western gart और स्री लंका इंडो बुर्मा और हिमाल्या तो आपको ये सभी example याद रख ले है covers less than 2% of earth area और इनोंने अर्थ का 2% से भी कम area cover किया हुआ है M.A.B तो आप से M.A.B की full form पूछी जाती है इसकी full form होती है man and biosphere दन इसके बाद NCRT के page number 271 पे दिया है electrostatic precipitator can remove over 99% particulate matter present in exhaust from a thermal power plant एक thermal power plant के exhaust में से ये 99% particulate matter को remove कर देता है goal of road map goal is to reduce sulfur to 50 ppm in petrol and diesel and bring down the level to 35% तो देखिए road map का goal है petrol और diesel में sulfur को 50 ppm तक कम करना और उसके level को 35% तक लेके आना दन इसके बाद terror of Bengal water hyacinth इकोर्णिया क्रेविसेप्स को terror of Bengal कहता है और ये वर्ड की सबसे ज़्यादा problematic aquatic weed है they grow apparently in eutrophic water bodies and lead to an imbalance in the ecosystem dynamics of the water body ये बहुत तीर वगती से एक nutrient rich water body में grow करती है और इसके ecosystem dynamics को imbalance कर देती है जन इसके बाद है ecosystem toilets human acceptra can recycle into our resources तो देखिए ऐसे toilet होते हैं जो कि human acceptra जैसे की fecal matter को recycle करके resources में convert कर देते हैं और NCRT में इनकी location केरला एंड स्रीलंका में दी होई है तो ये example आपको याद रखना है तो यहाँ पे हमने NCRT biology में दिये हुए कुछ important point देखे हैं आगे भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए upload करते रहेंगे थैंक्यू वाले